फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel NR study में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे bachelor of arts in library के IGNOU SOLVED ASSIGNMENT का, जिसका सब्जेक्ट कोड है ICT in libraries. ये असाइनमेंट उन स्टूडेंट्स के लिए है जिन्होंने जुलाई 2022 और जनवरी 2023 Session में BLI course में अपना एडमिशन लिया है। आपको क्वेश्चन पेपर में टोटल 13 क्वेश्चंस दिए गए हैं, सभी का वेटेज उनके सामने गिवन है। हम आपके लिए वीडियो इसलिए लाए हैं ताकि आप इस वीडियो की मदद से अपना HANDWRITTEN ASSIGNMENT बना पाएँ। HANDWRITTEN ASSIGNMENT बनाते समय आप इस वीडियो का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या वीडियो को पॉज कर कर भी लिख सकते हैं। BLI 229 में थ्योरी वर्क और प्रैक्टिकल वर्क होता है। आपको हमारे चैनल द्वारा थ्योरी वर्क ही प्रोवाइड कराया जा रहा है। अगर आप प्रैक्टिकल वर्क कराने में इंटरेस्टेड है तो आप हमारे नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं जो कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आता है तो आप इस वीडियो को लाइक करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें आने वाली सभी वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए। कोई फ्रेंड या रिलेटिव इस कोर्स को कर रहा है तो उनके साथ भी इस वीडियो का लिंक आप एक बार ज़रूर शेयर करें। आपको हमारे चैनल पर BLI 221 से लेकर 228 तक के सभी असाइनमेंट्स अपलोड कर दिए गए हैं, जिसका आपको लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो आप उन वीडियो को भी ज़रूर देखें ताकि आपकी अदर असाइनमेंट बनाने में मदद हो पाए। अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ को ख़रीदना चाहते हैं या किसी भी कोर्स या BLI course के HANDWRITTEN HARD COPY का ऑर्डर देना चाहते हैं, ऑनलाइन सबमिशन के लिए HANDWRITTEN SCAN PDF purchase करना चाहते हैं तो आप हमें दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। हम आपको बता देना चाहते हैं कि हमारा चैनल पिछले 3 सालों से IGNOU ASSIGNMENT रिलेटेड वर्क कर रहा है और आप जैसे स्टूडेंट्स को HANDWRITTEN HARD COPY provide कराते हैं जो किसी वजह से अपना HANDWRITTEN HARD COPY नहीं बना पाते और ज़रूरी कामों में एंगेज होते हैं। आपको हमारे चैनल पर पिछले 3 सालों के BLI 221 से लेकर 229 तक के असाइनमेंट्स मिल जाएंगे, तो आप उनको भी एक बार ज़रूर देख सकते हैं। आपको आइडिया मिल जाएगा कि आप किस तरीके से अपना असाइनमेंट इफ़ेक्टिव तरीके से प्रेजेंट कर सकते हैं। ये वीडियो आपके लिए स्लो स्क्रॉल की जाएगी ताकि आप इस वीडियो के माध्यम से ही अपना पूरा कंप्लीट सॉल्यूशन लिख पाएँ। आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा और नेक्स्ट वीडियो में आप किस असाइनमेंट का सॉल्यूशन चाहते हैं, हम उसे लाने की पूरी कोशिश करेंगे। बात करें इस असाइनमेंट को सबमिट करने के लास्ट डेट की, तो जिन स्टूडेंट्स ने जुलाई 2022 Session में एडमिशन लिया है उन्हें ये असाइनमेंट 30 मार्च 2023 तक सबमिट करना है और जो स्टूडेंट जनवरी 2023 में एडमिशन लेंगे उन्हें ये असाइनमेंट 30 सितंबर 2023 से पहले सबमिट करना होगा। तो आप सभी स्टूडेंट्स लास्ट डेट को ध्यान रखते हुए ही अपने असाइनमेंट को प्रिपेयर करें ताकि बाद में आपको कोई परेशानी ना हो। IGNOU में लास्ट डेट को एक्सटेंड किया जाता है, ये IGNOU की तरफ से आने वाले नोटिफिकेशन पर डिपेंड करता है। तो आप नोटिफिकेशन का वेट ना करें और अपना असाइनमेंट टाइम पर तैयार कर लें। ये वीडियो इसी तरह स्क्रॉल की जा रही है, तो आप सभी वीडियो पर बने रहें। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो के साथ।